OM Namah Shivay दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आफ्टर टेन टेन portal जो एनर्जी अपडेट है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी आज। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है। जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये जो टेन नंबर है न्यू बिगिनिंग का नंबर है, ठीक है। तो इसका इफेक्ट अगर हमारी लाइफ पर पड़ रहा है तो ऑब्वियसली हमारे जो काउंटर पार्ट हैं उन पर भी इसका इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी निकल कर आई है मैस्कुलाइंस की। बहुत से मैस्कुलाइन रीयूनियन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। बहुत से लोगों का रीयूनियन होगा, I assure you, ठीक है। बहुत से लोगों का रीयूनियन आने वाले टाइम में होगा। हो सकता है कुछ लोगों के मैस्कुलाइन ने उनको कांटेक्ट भी कर लिया हो एक दो दिन में, या कल उन्हें कोई हाय हेलो का मैसेज रिसीव हुआ हो, या कोई ऐसा जेस्चर मिला हो अपने मैस्कुलाइन की तरफ से, ठीक है। एक होप का साइन कुछ मिला हो अपने मैस्कुलाइन की तरफ से। हो सकता है कुछ लोगों के मैस्कुलाइंस ने उनको एक कांटेक्ट होता है ना, जो जो बिल्कुल नो कांटेक्ट में थे, हो सकता है उन लोगों का कुछ कांटेक्ट हुआ हो, बिल्कुल माइनर सा या थोड़ा बहुत सोशल मीडिया के थ्रू, ठीक है। हो सकता है पॉसिबल कि कुछ लोगों का कल इस तरह से कांटेक्ट हुआ हो या एक दो दिन में हो सकता है, ठीक है। क्योंकि फास्ट मूवमेंट दिखा रहे हैं यहाँ पे जो मैस्कुलाइंस हैं, कुछ मैस्कुलाइंस तो बहुत ही ज़्यादा क्लियर हैं, बिल्कुल क्लैरिटी है उनको कि क्या करना है आगे, ठीक है। जिनकी फेमिनाइंस बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड है ना, उन्हीं के मैस्कुलाइन भी अब मेंटली एकदम बैलेंस्ड है और उनको क्लैरिटी मिल चुकी है कि अब उनको आगे क्या करना है, ठीक है। और उन्हीं लोगों का रीयूनियन पॉसिबल है आने वाले कुछ दिनों में। हो सकता है आप लोगों को साइंस भी दिख रहे हों, ठीक है। लेकिन कुछ जो मैस्कुलाइंस हैं वो अभी भी स्टक हैं अपने माइंड में। हो सकता है उनके फेमिनाइंस अभी इस तरह से स्टक हों अपने माइंड में, ठीक है। उन्होंने अभी भी अपनी फीलिंग्स को होल्ड करके रखा हुआ है कुछ मैस्कुलाइंस ने, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव थिंकिंग, डीप थिंकिंग, अभी भी वो उनके अंदर वो करेज नहीं आ पा रहा है कि वो कैसे अपनी फेमिनाइन को एक्सप्रेस करें अपना लव, अपनी फीलिंग्स को अभी भी होल्ड ऑन करके बैठे हैं, अभी भी हाइड करके बैठे हैं। उनको ये नहीं समझ में आ रहा कि कैसे हम न्यू बिगिनिंग करें, ठीक है। तो हो सकता है कुछ जो मैस्कुलाइन है वो अभी सेल्फ रियलाइजेशन उनका चल रहा हो, ठीक है। जैसा कि शनिदेव जी आज मार्गी हो रहे हैं ग्यारह अक्टूबर को, तो बहुत से लोगों को सेल्फ रियलाइजेशन होगा। और जो फेमिनाइंस ने खुद पर इतना वर्क किया है, देखो शनिदेव जो होते हैं ना, कर्म के देवता होते हैं, कर्मा को रिप्रेजेंट करते हैं। आपने कैसे कर्म किए हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली आपको अब फल मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, आप लोगों ने खुद पे बहुत मेहनत की है तो आपको खुद पर मेहनत का फल मिलेगा, लेकिन जिन लोगों ने मेहनत नहीं की है उनको इसका फल भुगतना भी पड़ेगा। ठीक है, तो परेशान नहीं होना है। कुछ जो मैस्कुलाइन वो स्टक हैं, उनके फेमिनाइंस को यही सजेशन है कि वो अपने माइंड में क्लैरिटी लाएं, अपनी सेल्फ ग्रोथ पर अभी ध्यान दें। लेकिन जो पूरी तरह से बैलेंस हैं वो बिल्कुल रीयूनियन की दिशा में ही आगे बढ़ रहे हैं और बहुत जल्द ही उनका रीयूनियन होगा। ये तो थी एनर्जी हमारे मैस्कुलाइंस की। साथ में ही मैं डिस्कस करूंगी जो फेमिनाइंस हैं। देखो, फेमिनाइंस के ऊपर भी इस पोर्टल का असर पड़ा है। जैसे कि मैस्कुलाइन दो तरह के मैंने बताया ना कि एक तो पूरी तरह बैलेंस्ड फेमिनाइंस होंगी, लेकिन जो बैलेंस्ड नहीं है वो अभी ये जो पोर्टल है इसकी एनर्जी को अपने अंदर ऑब्जर्व नहीं कर पा रही हैं। उनको फिजिकल सिम्टम्स जो भी पेन्स सफरिंग्स हो रही हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा एग्जॉशन हो रही है, वो सब इस पोर्टल की वजह से है। जो आपके अंदर के ब्लॉकेजेस हैं वो अब बाहर आ रहे हैं। तो आप लोगों को ये सजेशन है कि आप अपने आप पे काम कीजिए, अपने इन ब्लॉकेजेस को हील कीजिए। ठीक है, बिल्कुल परेशान नहीं होना है। पोर्टल बहुत ही बढ़िया होता है जो आपके अंदर के सारे छुपे हुए ब्लॉकेजेस को बाहर लाता है। तो आपको एक चांस मिला है कि आप अपने अपने ब्लॉकेजेस को हील कीजिए, जो भी सरफेस पे आ रहा है उसको रिलीज़ कीजिए। ठीक है, और जो लोग पूरी तरह से बैलेंस फील कर रहे हैं अब अंदर से अच्छे से, ठीक है, हो सकता है जो पूरी तरह से बैलेंस्ड फेमिनाइंस हो, जो बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी में हो इस टाइम, ठीक है, उनके जो मैस्कुलाइन है उनको उनको रिसीव हुआ हो कुछ मैसेज या यूनियन का कोई ऐसा जेस्चर मिल रहा हो या कुछ साइंस मिल रहे हो, ठीक है। और साथ ही एक और चीज़ मैं आप लोगों से डिस्कस कर रही हूँ फ्रेंड्स, साइकिक अटैक्स कुछ फेमिनाइंस फील कर रही होंगी, ठीक है। साइकिक अटैक्स लाइक ड्रीम में कुछ डरावने सपने देखना या ड्रीम में अपने मतलब कोई फिजिकल इंटीमेसी देखना अपने साथ होते हुए, ठीक है, या कोई डीमंस इस तरह से ये बहुत गंदगी देखना, ये सब शो करते हैं साइकिक अटैक्स। इसके बाद आप लोग बहुत ज़्यादा ड्रेन फील कर रहे हो, बहुत ज़्यादा एग्जॉशन फील कर रहे हो, ठीक है। देखो, जिनका रीयूनियन पास होता है ना, क्योंकि उनकी एनर्जी इतनी ज़्यादा हाई है, अब जब एनर्जी इतनी हाई होगी तो नेगेटिव एनर्जीज आप पर ज़रूर से इफ़ेक्ट डालेंगी, आपको डाउन लाने की कोशिश करेंगी। तो जो भी नेगेटिविटी होती है, पॉजिटिविटी की तरफ खिंचती है, ठीक है। तो आप लोगों को नेगेटिविटी को एंटरटेन नहीं करना है। डीमंस अटैक होते हैं, साइकिक अटैक आप लोग फील कर रहे हैं, प्रोटेक्शन लीजिए। आपको पहले भी मैंने बताया है कि आपको प्रोटेक्शन लेनी है, हर हाल में अपने आप को प्रोटेक्ट करके रखना है, ठीक है। हो सकता है कुछ लोगों को ड्रीम्स में इस तरह के ड्रीम्स आए हों, कुछ साइकिक अटैक्स के, ठीक है। ये एक्चुअली मुझे एक विजन भी दिखा था इससे रिलेटेड मॉर्निंग में। आज सुबह जब मैंने मेडिटेशन किया तो मेडिटेशन में मैंने विजन देखा एक कि एक डीमन बहुत ही ज़्यादा बुरी शक्ल थी, एक लिटरली जो राक्षस होता है ना, सेम वही, वो मुझ पर अटैक करने लगा है और मैं उससे बिल्कुल भी घबराई नहीं। उसकी शक्ल इतनी डरावनी थी और मैंने लिटरली उससे यही बात की कि मैं नहीं डरती तुमसे, मेरे महाकाल मेरे साथ हैं, और देन आई किल हिम, ठीक है। इतना करेज मैंने अपने अंदर फील किया उस मेडिटेशन, उस विजन के अंदर। और लिटरली जो वर्ड्स मुझे मेडिटेशन से बाहर आने के बाद याद थे वो यही थे कि मैं नहीं डरती अब तुमसे, मेरे महाकाल मेरे साथ हैं। तो आप लोगों को भी हमेशा यही बात याद रखनी है, कोई भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता क्योंकि आपको यूनिवर्स का सपोर्ट है, ठीक है। बिल्कुल घबराना नहीं है इन साइकिक अटैक से, परेशान नहीं होना है। जितना मर्जी कोई कोशिश कर ले आपको कोई हरा नहीं सकता, ठीक है। आपके अंदर जो शक्ति है, जो राइज हो रही है, उसको कोई अब दबा नहीं सकता। ट्रस्ट रखिए अपने गॉड पे, अपने यूनिवर्स पे, ठीक है। और इस जर्नी पर आगे बढ़ते जाइए और इन डीमंस को ख़त्म करना है, इनसे डरना नहीं है, हमें नेगेटिव होके इनको एंटरटेन नहीं करना है। अपने आप को पॉजिटिव रखिए। आपको बहुत कुछ बताया है पॉजिटिविटी रखने के लिए, मैंने उस दिन वीडियो डाला था, आप लोग चेक कीजिए, ठीक है। पॉजिटिव रहिए, हाई वाइब्रेशन में रहिए, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है और साइकिक अटैक से भी बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों से रेजोनेट करे, तो जिनसे भी रेजोनेट करे मुझे कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर, ठीक है। और अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों। God bless you all, love you all.